हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं imo pay के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है दोस्तों, अब imo ने डिजिटल वॉलेट लॉन्च किया है। जैसा कि आपके imo pay देखने को मिल रहा होगा, imo pay वॉलेट ये फीचर ऐड कर दिया गया है imo के तरफ से। तो ये क्या है दोस्तों, ये एक डिजिटल वॉलेट है। जिस तरह का यू आर पे आप यूज़ करते थे, फ्रेंडी पे यूज़ करते थे, मोबाइली पे यूज़ करते थे, तो कुछ इस तरह का फीचर imo ने भी लॉन्च कर दिया है। इससे आप अपने मुल्क में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत ईजी, बहुत आसान तरीके से। और इस वीडियो में मैं बताऊंगा दोस्तों ये सेफ़ है या नहीं सेफ़ है, या इससे पैसा भेजना अच्छा है या नहीं है। तो कंप्लीट वीडियो मैं बनाया हूं दोस्तों, आप वीडियो देख करके बहुत इजी, बहुत आसान तरीके से imo pay के पूरी डिटेल समझ सकते हैं। तो चले चलते हैं दोस्तों, हम सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूँ। तो चले चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं। हेलो दोस्तों, अब हम आ गए मोबाइल स्क्रीन के तरफ। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में imo ओपन कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों imo, तो हम सिंपली imo ओपन कर लेंगे। imo ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिल जाएगा। तो सबसे ऊपर पे लेफ्ट हैंड में देख सकते हैं दोस्तों, आपका imo का प्रोफाइल दिखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आप प्रोफाइल पे क्लिक कर लेंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले नंबर पे आपका imo प्रोफाइल नेम दिखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दिखने को मिल जाएगा। आपका जिस भी नंबर से imo ओपन होगा तो वो नंबर यहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों, imo pay, और यहाँ लिख करके आ रहा है फ्री Remittance. तो ये ऑप्शन अगर आपके पास नहीं आ रहा है दोस्तों तो आप अपना imo अपडेट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चले चलते हैं, इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं imo pay, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे ऊपर पे देख सकते हैं दोस्तों यू पे, तो यहाँ देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 100 रियाल लिख करके आ रहा है, यानी 100 रियाल लिख करके आ रहा है। तो 100 रियाल का क्या करेंसी बनता है दोस्तों, तो नीचे वो करेंसी देखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट बांग्लादेश सेलेक्ट है, तो 100 रियाल का बांग्लादेशी करेंसी क्या बन रहा है दोस्तों, तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप इंडिया से हैं दोस्तों तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्लैग, जैसे यहाँ बांग्लादेश का फ्लैग है और यहाँ तीर के आइकन, तो सिंपली आप उस तीर के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। और आप इंडिया से हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया का फ्लैग, तो आप उस पर क्लिक कर लेंगे। आप पाकिस्तान से हैं तो पाकिस्तान का फ्लैग देख रहे हैं, तो यहाँ पे आप पाकिस्तान का फ्लैग पे क्लिक कर लेंगे। तो हम इंडिया से हैं तो हम सिंपली इंडिया पे क्लिक कर लेंगे। इंडिया पे क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों 100 रियाल का इंडियन रुपीज़ कितना बनता है दोस्तों, तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे देख सकते हैं 100 रियाल का इंडियन बन रहा है 2150 रुपया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों कंपेयर नाउ, तो सिंपली आप कंपेयर नाउ पे क्लिक कर लेंगे। कंपेयर नाउ पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे सऊदी अरब का सारे इंटरनेट बैंकिंग और डिजिटल वॉलेट देखने को मिल जाएगा।
एक बात और मैं बता दूं दोस्तों, ये जो imo pay है दोस्तों, ये पैसा डायरेक्ट नहीं ट्रांसफ़र करती, जो सऊदी अरब का डिजिटल वॉलेट है दोस्तों और इंटरनेट बैंकिंग है उसके थ्रू पैसा ट्रांसफ़र करती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आप जिस भी इंटरनेट बैंकिंग और जिस भी वॉलेट पे से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं उसका क्या रेट बन रहा है दोस्तों, तो वो रेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आप फौरी से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो इक्कीस सौ पचास रुपया बनेगा एक सौ रियाल का। उसके बाद अलिनमा पे से भेजते हैं तो इक्कीस सौ अड़तालीस बनेगा। इसी तरह सारे का रेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हमें कुछ खास imo pay का फ्यूचर खास हमें नहीं लगा दोस्तों, क्योंकि अगर आपको पैसा भेजना है तो डायरेक्ट हम फिर एप्लीकेशन से क्यों नहीं भेजेंगे जो imo का हम थर्ड पार्टी यूज़ करेंगे। और इसमें क्या है ना, imo का कॉन्टैक्ट कस्टमर केयर नंबर है, कभी क्या होगा अगर पैसा आपका फंस गया तो कोई फ़ायदा है नहीं इससे पैसा भेजने का। ठीक है दोस्तों, अगर आपको पैसा भेजना है तो डायरेक्ट आप अपने पहले की तरह फ्रेंडी पे से भेज सकते हैं या मोबाइली पे से या यू आर पे से या जो भी आप इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं या डिजिटल वॉलेट पे यूज़ करते हैं, तो मेरा ओपिनियन है दोस्तों आप उसी से पैसा ट्रांसफ़र करें। ठीक है दोस्तों, अगर आप इससे पैसा भेजना चाहते हैं, फ़र्ज़ करें अगर आप मोबाइली पे यूज़ करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों मोबाइली पे, तो हम सिंपली मोबाइली पे पे क्लिक कर लेंगे। मोबाइली पे पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे पहले नंबर पे देख सकते हैं दोस्तों यू पे, अगर आप सौ रुपया भेजते हैं तो इक्कीस रुपया रेट है इसका दोस्तों, इक्कीस रुपया इकतालीस पैसा। और फीस क्या है, ट्रांजैक्शन फ़ी आठ रुपया है और इंडियन रुपीज़ टोटल क्या बनेगा तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों वेब टू और ऐप्स। अगर वेब टू ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो जिस भी वैलेट आप यूज़ कर रहे हैं उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाएगी आपको। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही दोस्तों। आई होप कि imo pay का पूरी डिटेल आप समझ गए दोस्तों। अगर किसी तरह का डाउट है दोस्तों तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.